जय श्री महाकाल, वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल वैष्णो क्लासेस धांसू में। तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपके 12th agriculture के सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर, मतलब कि दोस्तों ये आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट सेगमेंट होता है कि एक डेयरी जो है आपके लिए, इसमें से कुछ बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जैसे कि आपके पीएटी के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और आपके 12th के अकॉर्डिंग भी। और दोस्तों जैसा कि हम बात कर रहे कर रहे हैं कि आपके लिए इम्पोर्टेंट है, तो दोस्तों इम्पोर्टेंट कितना है दोस्तों आपके 12th एजी में एमपी बोर्ड के अकॉर्डिंग यह चैप्टर इस बार 17 से 18 नंबर का मतलब पूरा सेगमेंट डेयरी का आने वाला है। डेयरी के सेगमेंट में से दोस्तों केवल आपसे dairy product first, second and frozen milk product पूछेंगे, दस सात सात कंडेंस्ड मिल्क प्रोडक्ट आपके आ रहे हैं। और इनके अलावा जो विपणन विपणन होता है दोस्तों, मतलब कि जो प्रोडक्ट होते हैं इनको कैसे कहाँ कहाँ पहुँचाया जाता है, इसमें कौन कौन सी सोसाइटी वर्क करती है, सब कुछ हमें जानना है। दोस्तों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं dairy product first, जो कि आपके 12th agriculture के एमपी बोर्ड के द्वारा दिए गए सेगमेंट के अकॉर्डिंग फर्स्ट वाला चैप्टर होता है, तो जो दोस्तों आपका बोर्ड के अकॉर्डिंग थ्री प्लस वन का होने वाला है। दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि हम अभी English medium का क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे दोस्तों यूट्यूब पर हिंदी मीडियम का बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल है, बट English medium का कंटेंट सही मात्रा मतलब सही मात्रा में अवेलेबल नहीं है और है तो बहुत कम है, इसलिए हम आपके 12th एज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से लेकर आए हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ कॉल्ड क्रीम, मतलब दोस्तों क्रीम किसे कहते हैं या फिर व्हाट इज़ क्रीम, ऐसे क्वेश्चन बनेगा ना। दोस्तों हम बात करते हैं कि cream is the part, cream क्या है दोस्तों एक भाग है ऑफ मिल्क विच, जो किसका है दूध का, विच इज कलेक्टेड फ्रॉम, जो कि प्राप्त किया जाता है फ्रॉम मिल्क दूध से, बाय ग्रेविटी मतलब ग्रेविटेशनल मतलब दोस्तों होता है आपका गुरुत्वाकर्षण विधि, और सेंट्रीफ्यूगल मेथड मतलब कि अपकेंद्रीय विधि, in which the fat content is at least, जिसमें वसा प्रतिशत 25% इज कॉल्ड क्रीम, जिसमें वसा प्रतिशत लगभग वसा प्रतिशत 25% से दोस्तों कम ना हो, उसे हम क्रीम के नाम से जानते हैं। अब बढ़ेंगे दोस्तों हम सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन दोस्तों आपका है, एक सेकंड दोस्तों ना, सेकंड क्वेश्चन दोस्तों आपका कौन सा है, write the types of cream. दोस्तों जो क्रीम होती है अलग अलग टाइप्स की होती हैं, जैसे कि टेबल क्रीम, मतलब दोस्तों इसको हम टेबल क्रीम हिंदी में भी टेबल क्रीम के नाम से ही दोस्तों इसको जानते हैं, है ना दोस्तों। और जैसे कि आप में तो कुछ हिंदी मीडियम के यदि छात्र इस वीडियो को देखते हैं तो दोस्तों आपके लिए भी इंपॉर्टेंट ही है, क्योंकि इन क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं समझाने के लिए मैं इनको भी हिंदी में ही बोलूँगा, तो आप इनको क्या है हिंदी में सीधे सीधे आपके नोट्स में नोट डाउन कर सकते हो, लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन कौन सा है, write the types of cream, मतलब क्रीम के प्रकार लिखिए। फर्स्ट टाइप दोस्तों होता है आपका टेबल क्रीम, जिसमें 20 टू 25% फैट होती है दोस्तों। सेकंड टाइप आपका होता है कॉफ़ी क्रीम, जिसमें 20 टू 25% क्या होती है दोस्तों आपकी फैट होती है। एक होती है व्हिपिंग क्रीम दोस्तों, जिसमें 20 टू 25% आपकी फैट होती है। दोस्तों आप इन सभी को इस प्रकार याद रखते रख सकते हैं टेबल कॉफ़ी व्हिपिंग, है ना। कॉफ़ी को किस पे रखा, टेबल पे रखा और विप्ड कर दिया। कॉफ़ी को टेबल पे रखकर विप्ड किया तो सारे के सारे क्या दोस्तों, सारे का एक ही डाटा कितना, twenty two twenty five percent fat दोस्तों। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्लास्टिक क्रीम। प्लास्टिक क्रीम में sixty to eighty five percent क्या होता है दोस्तों, फैट होता है। प्लास्टिक क्रीम में कितना होता है, sixty to eighty five percent दोस्तों। आगे बढ़ेंगे दोस्तों। दोस्तों आगे बढ़ने के पहले एक और चीज़ हम जान लेते हैं कि जो दोस्तों table cream, coffee cream and हमने विप्ड क्रीम क्रीम तो देखी दोस्तों, ना ना, लेकिन इसके अलावा दोस्तों हम देख लेते हैं विप्ड दोस्तों इसमें जो कंटेंट लिखा हुआ है, सॉरी है ना, व्हिपिंग क्रीम का जो डाटा लिखा हुआ है ये वाला डाटा गलत है ना। ये वाला डाटा दोस्तों होता है आपका लाइट क्रीम जो होती है ना, किसका होता है, लाइट क्रीम जो होती है उसका होता है twenty to twenty five percent. जो विप्ड क्रीम दोस्तों होती है, कौन सी क्रीम दोस्तों, विप्ड क्रीम जो होती है इसका, इसका जो फैट परसेंटेज दोस्तों होता है थर्टी टू फोर्टी परसेंट होता है। कितना होता है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट होता है दोस्तों। ओके, नेक्स्ट आपको बता देते हैं दोस्तों एक और जो होता है इसका टाइप, क्योंकि ये अलग अलग टाइप की होती है। नेक्स्ट जो टाइप होता है वो होता है हैवी। कौन सी होती है दोस्तों, हैवी जो होती है ना, हैवी में हम बता देते हैं, हैवी में भी जो फैट परसेंटेज रहेगा थर्टी टू फोर्टी परसेंट ही दोस्तों रहने वाला है। नेक्स्ट है आपका प्लास्टिक। कौन सी दोस्तों, प्लास्टिक क्रीम होती है नेक्स्ट। और प्लास्टिक क्रीम की हम बात करेंगे दोस्तों, प्लास्टिक क्रीम में sixty five to eighty percent क्या होता है दोस्तों, फैट परसेंटेज होता है। दोस्तों इनको याद करने में यदि कुछ प्रॉब्लम आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, तो आपके लिए कुछ न्यू ट्रिक्स हम लेकर आएंगे पक्का। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है दिस, सॉरी दोस्तों है ना, क्वेश्चन बोलने के क्वेश्चन नहीं बोला मैंने, है ना। क्वेश्चन क्या है आपका, व्हाट इज क्रीम कुकिंग, ये क्रीम का पकाना है ना, क्रीम का पकाना क्या है दोस्तों, क्रीम का पकाना आखिर में क्या होता है, क्यों करते हैं। The process that is done from the time of pouring the cream in the utensils till it is put in the butter churner is called cooking of cream, due to which physical, chemical and biological change take place in the cream. दोस्तों क्या होता है क्रीम का पकाना कि the process that is done, वह क्रिया जो कि पूरी की जाती from the time of pouring, किस समय पर दोस्तों, उस समय पर जब pouring the cream in the utensil, जब हम क्या करते हैं दोस्तों, during the cream in the utensil, during होता है दोस्तों है ना, जब हम क्रीम को बर्तनों में डालेंगे उस समय जो क्रिया की जाती है उसे हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों, put in the butter churner उस है ना, और इसको क्या करते हैं अपन बटर चर्नर पर रखते हैं। इसी क्रिया को अपन दोस्तों क्या कहते हैं, इज कॉल्ड कुकिंग, मतलब कि इसी क्रिया को अपन किस नाम से जानते हैं, क्रीम की कुकिंग के नाम से इसको जाना जाता है। ड्यू टू विच, जिसके कारण दोस्तों क्या होता है, फिजिकल मतलब भौतिक, केमिकल मतलब रासायनिक and biological change take place in the cream, जो कि अलग-अलग भौतिक, रासायनिक और जैविक परिवर्तन क्रीम में आते हैं दोस्तों, है ना। इसके लिए एक सिंपल यदि आप डेफिनेशन सुनना चाहें, this refers to the fermentation of cream to make cream more delicious. सीधी बात होती है दोस्तों, सिंपल डेफिनेशन में एक और बता रहा हूँ आपको। This refers to the fermentation of cream to make cream more delicious by physical, biological all और chemical change with the help of desirable starter culture is called cooking of cream. दोस्तों दो डेफिनेशन आपको बताइए, दोनों में से दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों में से आप जो चाहें वो याद कर सकते हैं, जो आपको सिंपल लगे। दोनों के लिए बोर्ड आपको नंबर देने वाला है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है, write write the purpose of cooking cream. मतलब क्रीम को पकाने के दोस्तों आपको क्या लिखने हैं, उद्देश्य लिखने हैं क्रीम पकाने के। दोस्तों सबसे पहला क्या होता है, गेटिंग गुड क्वालिटी बटर। मतलब दोस्तों आपको क्या करना होता है, क्योंकि अच्छी क्वालिटी का बटर लेने के लिए, मक्खन लेने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं, क्रीम को पकाते हैं। नेक्स्ट है creating fragrance and aroma in the cream. मतलब कि दोस्तों क्रीम में सुवास और सुगंध उत्पन्न करने के लिए अपन क्या करते हैं, क्रीम को पकाते हैं। नेक्स्ट है मतलब कुकिंग करते हैं क्रीम की। डिस्ट्रॉइंग बैक्टीरिया, डिस्ट्रॉइंग बैक्टीरिया मतलब जो बैक्टीरिया इसके अंदर है जो कि मतलब कि हानिकारक है, है ना, जिससे डिसएडवांटेज कुछ हमें होने वाले हैं, उनको ख़त्म करना। To make it easier to churn the cream. Churn मतलब दोस्तों होता है मथना, मथने में आसानी करने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं इसमें दोस्तों इसकी कुकिंग की जाती है, है ना। अब आगे बढ़ेंगे दोस्तों। अब दोस्तों देखो, to make it easier to churn the cream, इसको हम सीधे भी याद कर सकते हैं, इजी इनटू चर्निंग क्रीम, या फिर destroying bacteria, flavouring the cream, to get good quality butter, है ना। मैं आपको इजी और थोड़ा सा टफ लेवल दोनों के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, आपको जो ठीक लगे उसके अकॉर्डिंग आप याद कर सकते हैं दोस्तों। आगे बढ़ेंगे हम। व्हाट इज़ बटर, मतलब दोस्तों मक्खन क्या है, है ना, मक्खन क्या है, तो व्हाट इज़ बटर दोस्तों, है ना। हम आगे बढ़ रहे हैं। Butter is the milk product obtained after churning curd or cream. It content not less than 80% fat and not more than 60% water. मतलब दोस्तों बटर क्या है, butter is the milk product, एक दुग्ध उत्पाद है, ऑब्टेन्ड जो कि प्राप्त किया जाता है, आफ्टर चर्निंग मतलब मथने के बाद, कर्ड और क्रीम, दही या फिर क्रीम को। इट कॉन्टेंट्स, इसमें दोस्तों नॉट लेस देन 80% से कम वसा नहीं होती और 16% से अधिक जल नहीं होना चाहिए। Not less than 80% fat and not more than 16% water. Okay friends, next हम आगे बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कौन सा है, Write the average texture of butter. Texture composition ना, टेक्सचर की जगह आप यहाँ पर कंपोजिशन वर्ड को यूज करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। कौन सा दोस्तों? Composition word, T I O N, है ना, कंपोजिशन वर्ड को आप यूज करें तो बहुत अच्छा रहेगा। Write the average composition of butter. सबसे पहले हम बात करेंगे वाटर की दोस्तों। वाटर कितना होता है? सोलह। वाटर कितने परसेंट होता है? Sixteen percent. Fat eighteen percent, protein one, protein only दोस्तों वन परसेंट होता है। Lactose, lactose only point five percent, lactose only कितना होता है दोस्तों? Point five percent. Minerals two one two point five percent, कितने? Two point five percent. अब दोस्तों average composition of butter, average composition of butter sixteen water, है ना, average composition of butter sixteen water, ऐसे आपको थोड़ा सा वाटर का वो लग जाएगा, butter water sixteen water, okay, sixteen water and then fat eighteen, fat eighteen, fat eighteen, protein one, protein one, lactose point five, minerals two point five होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सेवन, है ना। क्वेश्चन नंबर सेवन की हम बात कर लेते हैं। What is called butter worker और बट वर्किंग ऑफ बटर, यानी कि दोस्तों बटर वर्कर क्या होता है और बटर की वर्किंग जो करते हैं, मक्खन मतलब वर्किंग जो करते हैं वो क्या होती है। पहले देख लेते हैं दोस्तों butter worker. Butter worker is a table made of wood. दोस्तों बटर वर्कर क्या होता है? एक टेबल होती है जो कि किसकी मतलब बटर वर्कर को रखने की एक संरचना होती है, मतलब संगठक होता है एक टेबल टाइप का। Wood a cylindrical roller is fixed on it, जिस पर एक दोस्तों बेलनाकार रोलर को लगाया जाता है, अच्छी अच्छी तरह से क्या किया जाता है दोस्तों, लगाया जाता है ना। Put butter on the table, और जो बटर मतलब मक्खन है उसको टेबल पर रखते हैं। रन द रोलर, और उस रोलर को दोस्तों अच्छी तरह से घुमाया जाता है। Run the roller due to which the excess water of butter comes out, जिससे दोस्तों इसके अंदर का जो अतिरिक्त पानी रहेगा, एक्सेस वाटर मतलब कि अतिरिक्त पानी, वो बाहर निकल जाएगा, इसका संगठन अच्छा हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? कंपोजिशन जो होगा अच्छा हो जाएगा। It is called working of butter. इसके अलावा दोस्तों एक डेफिनेशन और यदि आप सुनना चाहो तो, the purpose, purpose of working is to bring grains together into a compact mass and to uniformly distribute and properly incorporate the salt. Overworking results greasy texture of butter and it should always be avoided. लेकिन दोस्तों जो अभी इसमें आपको दिखाई दे रही है ये वाली डेफिनेशन, ये थोड़ा आपके लिए सिंपल होगी, है ना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
क्वेश्चन है write the objectives of butter working, मतलब बटर वर्किंग क्या उद्देश्य लिखने हैं आपको। मक्खन की वर्किंग आप करते हो तो उसके उद्देश्य क्या होते हैं, क्यों करोगे। जैसे अभी अपन ने पहले ऑब्जेक्टिव देखे थे क्रीम के, है ना, क्रीम कुकिंग के, वैसे इसमें देखना पड़ेगा। सबसे पहले क्या होता है दोस्तों कि मेकिंग बटर सॉलिड, मक्खन को ठोस बनाना दोस्तों, क्या करने के लिए, making butter solid. Second point है मेकिंग बटर टेस्टी, मतलब स्वादिष्ट बनाना। टेस्टी मतलब क्या होगा, स्वादिष्ट बनाना। स्वाद पे ही दुनिया टिकी है, कहीं भी जाओगे कुछ भी खाओगे स्वाद को पहले पाओगे। ओके, नेक्स्ट है taking out the extra water from the butter. Extra मतलब कि अतिरिक्त पानी को बाहर निकालना। फोर्थ पॉइंट भी आपको बता देते हैं, है नहीं, लेकिन एक और पॉइंट बता देते हैं ताकि आपको चार पॉइंट में से तीन पॉइंट आपको यदि याद रह जाते हैं तो बहुत अच्छी बात होती है दोस्तों। Okay, reducing overrun of butter, मतलब कि रिड्यूस करना है, किसको रिड्यूस करना है, ओवररन को, है ना। ओवररन को दोस्तों आपको यहाँ पर रिड्यूस करना है, बस इतना सा आपको कर लेना है। अब आगे बढ़ेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। Okay, what is overrun of butter, मतलब बटर का ओवररन क्या है। The difference between the amount of fat used to make butter and the amount of butter yield is called overrun of butter, है ना। ओवररन क्या होता है दोस्तों कि द डिफरेंस बिटवीन मतलब अंतर किन के बीच में, द अमाउंट ऑफ फैट जो कि उपयोग में लाई गई वसा, amount of fat used to make, है ना, जो कि उपयोग में लाई गई वसा है मक्खन को बनाने के लिए, and the amount of butter yield, और साथ ही साथ मक्खन की जो पैदावार प्राप्त हुई है, है ना, इज कॉल्ड ओवररन, वो सही ओवररन के नाम से दोस्तों जाना जाता है। Overrun may be defined as the increase in the amount of butter made from a given amount of fat. It is usually expressed as a percentage दोस्तों। ओके, ये सेकंड डेफिनेशन थी, लेकिन फर्स्ट वाली आपके लिए सिंपल है। आगे बढ़ेंगे, write the types uses of butter. क्या दोस्तों, write the uses of butter in making ghee. क्या दोस्तों, इन मेकिंग घी सबसे पहला क्या यूज़ होता है दोस्तों बटर का, कि सबसे पहला यूज़ है इन मेकिंग घी, मतलब कि घी बनाने में उपयोग किया जाता है दोस्तों, है ना। In making ice cream, ice cream बनाने के लिए भी यूज़ होता है दोस्तों। Form of food, forms of food दोस्तों, फूड के साथ यूज़ भी होता है, साथ ही साथ बटर का यूज़ हम खाने में कर रहे हैं। Okay, in preparing cream rolls and pastries, cream rolls लगभग आप सभी ने खाए होंगे अभी तक, तो वो सभी किससे बनते हैं, इससे ही बनते हैं। पेस्ट्रीज भी बहुत सारे लोगों ने खाई होगी, वो सभी भी इसी से बनती है दोस्तों, है ना। In the preparation of pastries, roll and cream, है ना दोस्तों, ई टी सी। नेक्स्ट होगा आपका in the manufacturing of sauce and chutneys, applying it in double roti, है ना, इन कुकिंग। सिंपल सिंपल आपको कोई से भी याद कर लेना है। एक बार और आपको दोहरा रहा हूँ कौन कौन से हैं। In preparing Ice cream in preparing ghee या मेकिंग बोल सकते हैं ना, in preparation of cream roll and pastries. Okay friends, next है in the manufacturers of sauces and chutney. दोस्तों आप सोच रहे होंगे धीरे क्यों बोल रहा हूँ, धीरे का बोलने का कारण है दोस्तों कि आपको सभी शब्द सही से सुनाई दे और आप लिख सकें उनको। Applying it in double roti, in cooking, इन सही में इसको यूज करते हैं, कोई से तीन आपसे पूछे जाएंगे। आगे हम बढ़ रहे हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है व्हाट इज कॉल्ड घी। क्या कि घी क्या है, घी किसे कहते हैं? The substance formed after heating butter, वह पदार्थ जो कि मक्खन को गर्म करने के पश्चात, क्या मक्खन को गर्म करने के पश्चात प्राप्त होगा। Formed after heating butter and cream, मक्खन बटर और क्रीम को गर्म करने, या फिर दोस्तों सीधी बोल सकते हैं कि मथने के पश्चात, है ना, जो पदार्थ प्राप्त होगा। क्रीम कॉन्टेंट्स जिसमें 99.5% फैट होगी। दोस्तों घी में सबसे ज़्यादा फैट होती है, कितने? 99.5% fat and 0.5% water is called ghee. Okay, मतलब वह दुग्ध पदार्थ जिसमें वसा की मात्रा 99.5% तक हो, नमी की मात्रा 0.5% तक हो, घी कहलाता है। परंतु दोस्तों एक बात और आपको बता देता हूँ, यदि आइडियल घी की हम बात करेंगे तो इसमें आगे हम एक पॉइंट ऐड कर सकते हैं, in ideal ghee moisture percent is 0%। Okay, ideal यदि आदर्श घी की बात करेंगे तो उसमें मॉइस्चर जो होगा, नमी होगी, 1% भी नहीं होती, मतलब 0% होती है। आगे बढ़ रहे हैं हम। What is renewal of ghee, घी का रिन्यूअल क्या होता है, है ना। What is renewal of ghee, है ना। तो रिन्यूअल ऑफ घी, रिन्यूअल का मतलब होता है दोस्तों आप रेनू कराते हो, किसी चीज़ को रेनू कराना, है ना। रेनू मतलब कि नवीनीकरण, रेनू मतलब कि दोस्तों नवीनीकरण, के घी का नवीनीकरण क्या है, है ना, नवीनीकरण क्या है, नवीनीकरण क्या होता है। If ghee is kept for long time, घी बहुत समय से रखा हुआ है, संचय करके, स्टोर करके, एसिडिटी इंक्रीजेस इन इट, तो इसमें अम्लता बढ़ जाएगी। Due to which ghee become sour and the, जिससे जो घी होगा कैसा हो जाएगा, मतलब अलग सा हो जाएगा, जिसमें से हल्की सी दुर्गंध सी आने लगेगी, है ना। मतलब उसका रंग और स्वाद क्या हो जाएगा, परिवर्तित होने लगेगा। And the price is less in market, जिसकी प्राइस मतलब कि इसको बेचने के लिए जो पैसे मिलने वाले कम हो जाएंगे। So old ghee is heated by adding, तो पुराने घी को हम गर्म करेंगे बीटल लीव्स, है ना, गर्म करेंगे किस किस से, बीटल लीव्स मतलब आपकी होती है कौन दोस्तों, पान की पत्तियों से, बेसिल लीव्स तुलसी की पत्तियों को डाल करके, so that it becomes fresh cold renewal ghee, जिससे ये नया हो जाएगा, जिसको अपन नवीनीकरण या फिर रिन्यूअल ऑफ घी कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको अलग टाइप से दिख रहा है, लेकिन क्योंकि पीपीटी बनाने में टाइम बहुत लग जाता है इसलिए आपके लिए क्वेश्चन थोड़ा सा अलग टाइप से लाए हैं, लेकिन आपको समझ में आ जाएगा। Write the any three objectives of adding salt in butter, मतलब कि बटर में सॉल्ट, एडिंग सॉल्ट मतलब कि नमक मिलाते हैं ना मक्खन में, तो क्यों मिलाते हैं? तो फर्स्ट है excess water content in butter is reduced, जो अतिरिक्त पानी होगा उसको बाहर निकालने के लिए यूज करेंगे। किस लिए? एक्सेस वाटर जो होगा, अतिरिक्त जो पानी होगा उसको निकालने के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों कि the taste of butter, taste of butter increases, जिससे क्या होता है दोस्तों कि बटर का जो टेस्ट रहता है ये क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, मतलब कि मक्खन का स्वाद बढ़ाने के लिए दोस्तों। ओके, एक है bacteria do not grow in butter and it can be preserved for long time, और इसीलिए बैक्टीरिया नहीं पनप पाएगा तो इसको अधिक समय तक हम संग्रह मतलब संग्रहित कर सकेंगे, मतलब स्टोर कर पाएँगे। Overrun, overrun of butter increases, इससे बटर का ओवररन बढ़ जाएगा, है ना दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे दोस्तों। मक्खन की कोई तीन उपयोगिता, मतलब write any three uses of butter. सबसे पहला देख, ये तो अपन देख चुके हैं ना, in preparing ice cream and ghee, है ना, इन प्रिपेयरिंग पेस्ट्रीज, है ना, of cream and roll pastries, in the manufacturing of sauces and chutneys, नाश्ते के टाइम पर मतलब applying in it in double roti, in cooking. Okay, next आप लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए, इसके बाद में कोई क्वेश्चन आपके लिए नहीं होने वाला है। घी के गुणों को प्रभावित करने वाले का मतलब write any three factors that affecting quality of ghee. मतलब तो सबसे पहला तो फैक्टर कौन सा होता है, क्वांटिटी, मतलब quality of cream and butter, जो बटर या क्रीम आप यूज कर रहे हो घी बनाने के लिए वो सही होना चाहिए। मॉइस्चर एंड कर्ड, मतलब कि दही और नमी की, मतलब quantity of moisture and curd, नमी और दही की क्या मात्रा है, इस पे डिपेंड करता है दोस्तों, है ना। नेक्स्ट है कि संचयन अवस्था, स्टोरेज कंडीशन कैसी है, colour and texture of ghee and flavour and aroma of ghee. तो दोस्तों आज के क्वेश्चन dairy products first के जितने क्वेश्चन आपको करवाए हैं इनसे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। हाँ, मैंने ऑब्जेक्टिव छोड़े हुए हैं। ऑब्जेक्टिव आपको जैसे कि आठ चैप्टर आपके ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं, तो आठ चैप्टर के ऑब्जेक्टिव आपको सीधे सीधे आपको एक ही स्लाइड में आपको अवेलेबल करवाऊंगा दो से तीन वीडियो के अंदर दोस्तों। अभी केवल हम कौन से थ्योरिकल थ्योरिकल कंटेंट को करते जाएंगे, ऑब्जेक्टिव कंटेंट को आपको एक साथ करेंगे। और आपको जो whatsapp group जो आपका बनाया गया है मेरे द्वारा, उस ग्रुप में आप ऐड हो जाइए, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिससे आपका जो ऑब्जेक्टिव कंटेंट होगा दोस्तों यहाँ पर पढ़ाने के बाद सीधा उसमें पीडीएफ के फॉर्म में आपको मिल जाया करेगा। इसके लिए आपको किसी प्रकार का कोई भी पेमेंट हमें देने की आवश्यकता नहीं है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री महाकाल। लगे रहिए क्योंकि अब समय नहीं बचा है।